Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
सूरन, जिसे जिमीकंद भी कहा जाता है, इसके कई सारे नाम हैं। अलग अलग जगहों पर इसे अलग अलग नामों से जाना जाता है। ये एक प्रकार का कंदमूल है जो कई पोषक तत्वों से भरपूर है और ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। आज हम बनाएंगे सूरन की एकदम आसान सी सब्जी और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, एकदम चटपटी सी। सूरन हमने ले लिया है, इसमें काफ़ी मिट्टी लगी रहती है तो इसे हमने साफ़ पानी से धुल लिया है। कई बार इसे धुलना पड़ता है क्योंकि ये मिट्टी में ही होता है और नीचे ज़मीन के, तो इसमें बहुत सारी मिट्टी लगी रहती है। इसे हम किसी ब्रश से रगड़ कर साफ़ करें तो आसानी से मिट्टी निकल जाती है। और इसे अब हम छील लेंगे। सूरन को खुरच कर भी छील सकते हैं और ऐसे चाकू से छिलके भी निकाल सकते हैं। इसके छोटे छोटे टुकड़े हमें कर लेना है और इसे हम एक बार फिर से धुल लेते हैं। सूरन को हमने धुल लिया है और अब इसे हम डाल देते हैं प्रेशर कुकर में और इसे पकने के लिए रखेंगे। इसमें हमें बहुत थोड़ा पानी डालना है, ज़्यादा पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये दो सीटी में पक जाएगा। पानी बस सूरन के नीचे तक ही डालें और प्रेशर कुकर के ढक्कन को लगा देते हैं। इसे हम पकने के लिए रख देते हैं और जैसे ही एक सीटी आएगी हम गैस के फ्लेम को कम कर देंगे। दो सीटी में ये सूरन आसानी से पक जाएगा। और अब हम खोल कर चेक कर लेते हैं। सूरन पक गया है, इसे हम पानी से अलग कर लेते हैं और इसे फटाफट से मैश कर लेते हैं। सूरन को एकदम बारीक कर लेंगे। अभी ये गर्म है तो आसानी से मैश हो जाएगा। सूरन को हमने मैश कर लिया है और इसे हम फटाफट से फ्राई कर लेते हैं। सूरन को हम लोहे की कढ़ाई में फ्राई करेंगे। लोहे की कढ़ाई के खाने का तो मज़ा ही अलग रहता है। तो हमने इसमें तेल डाल दिया है, तेल गर्म हो गया। अब हम डाल देते हैं अजवाइन। अजवाइन चटकने लगे तो हम डाल देते हैं मिर्ची। मिर्ची भी हो गई है थोड़ी सी सुनहरी। अब हम डाल देते हैं मैश किया हुआ सूरन और इसे फटाफट से मिला देते हैं। तेल हमने मूंगफली का यूज किया है, आप चाहे तो देसी घी भी डाल सकते हैं या व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। मूंगफली का तेल व्रत में खाया जा सकता है तो मैंने मूंगफली का ही तेल यूज किया है। अब हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक भी मैंने सेंधा नमक यूज किया है। अगर आप व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप कोई भी नमक डाल सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नींबू और इसको डालेंगे तो सूरन का टेस्ट एकदम चटपटा सा बनेगा। इसे हम थोड़ी देर भून लेंगे। सूरन अच्छा सा भुना रहता है तभी खाने में टेस्टी लगता है। सूरन को हम थोड़ी देर धीमी आंच पर ही भूनेंगे ताकि ये एकदम सौंधा सौंधा सा बन जाए। सूरन को हमने भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स से देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और थोड़ी सी हरी धनिया डाल देते हैं।
अभी ये सूरन हमारा खाने के लिए एकदम रेडी है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटा सा सूरन है और इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर देते हैं। अभी ये गर्मा गर्म है तो ये हल्का सा गीला गीला सा लग रहा है और जैसे ही सूरन ठंडा होता है तो एकदम सूखा सा सख्त सा हो जाता है। तो इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर देते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। सूरन को हम किसी भी व्रत में बना सकते हैं। अगर आलू खाना मना है तो आप इस तरीके से चटपटा सूरन बना करके खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। थोड़ी सी हरी धनिया ऊपर से डाल देते हैं और इसे नींबू के साथ हम सर्व कर रहे हैं, क्योंकि सूरन का असली मज़ा तो नींबू के साथ ही है। सूरन में खट्टेपन के लिए हम नींबू या अमचूर का यूज़ करते हैं। अमचूर है तो आप अमचूर डालें, अगर नींबू है तो नींबू डालें। इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ खाएँ या व्रत में ऐसे ही खाएँ। सूरन को हम ऐसे सिंपल तरीके से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना सकते हैं। तो आप भी इस तरीके से सूरन बना करके खाएं, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।